तो, तो क्या हाल चाल है? सब बढ़िया है, ठीक ठाक, मज़े में। इस सेशन में हम लेकर आए हैं ब्लड, ह्यूमन ब्लड्स और मानव ब्लड्स एक ऐसा टॉपिक्स है कि हर सरकारी एग्जाम्स में इससे क्वेश्चन आते हैं। तो हम लोग ब्लड में क्या-क्या फंक्शन होते हैं, ब्लड को स्टडी कर लेंगे। फिर कंपोजिशन ऑफ ब्लड क्या होता है, रक्त का संगठन क्या होता है, आ, लाल रक्त कणिकाएं रेड ब्लड कार्पसल क्या होती है, rbc क्या होता है, श्वेत रक्त कणिकाएं व्हाइट ब्लड कार्पसल wbc क्या होता है, आ, रक्त बिंबाणु ब्लड platelets, आ, इन सब के बारे में स्टडी करेंगे, plasma के बारे में स्टडी करेंगे और MCQ क्वेश्चन देखेंगे। और जो प्रीवियस ईयर में हर, हर एग्जाम्स में, चाहे यूपीएससी हो, चाहे यूपी, अ, यूपी पब्लिक सर्विस कमीशन हो, अ, अदर एसएससी एग्जाम्स हो, जिसमें क्वेश्चन आए हुए हैं उस पर हम लोग डिस्कस करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं ब्लड से, अ, रिलेटेड। अ, रक्त तरल संयोजी, तरल संयोजी ऊतक है, लिक्विड कनेक्टिव, अ, टिश्यू होता है। रक्त का जो नेचर होता है, प्रकृति होती है, वो दुर्बल क्षारी, वीक बेसिक, अ, वीक बेसिक अल्कलाइन, इसकी जो, अ, नेचर है वो अल्कलाइन नेचर होता है। अ, रक्त का pH मान 7.4 होता है। पीएच क्या होता है अभी हम लोग आगे डिस्कस कर लेंगे इसका। रक्त के अध्ययन को हेमाटोलॉजी, हेमाटोलॉजी कहते हैं। और मानव शरीर में जो रक्त की मात्रा शरीर के कुल भार का जितना वेट होता है शरीर का, उसका 6 से 7% तक होता है। मेल, जो मेल होते हैं उनमें 5 से 6 लीटर तक, अ, ब्लड होता है और फीमेल जो होती है उनमें इससे आधा लीटर कम होता है, फीमेल में आधा लीटर कम होता है। और नेक्स्ट है कि जो पीएच स्केल हम लोगों ने देखा था कि यह परीक्षण करता है कि किसी पदार्थ के लिए पानी का विलयन कितना अम्लीय है। कम पीएच विलयन में हाइड्रोजन आयन की सांद्रता उच्च होती है और उच्च होने के कारण ये जो होते हैं एसिडिक होते हैं, जिनकी पीएच वैल्यू, अ, कम होती है वो एसिडिक होते हैं और हाइड्रोजन आयन की सांद्रता अधिक होती है। और उच्च पीएच विलयन में हाइड्रोजन आयन की सांद्रता जो होती है, कंसंट्रेशन ऑफ हाइड्रोजन आयन जो होता है वो बहुत कम होता है और वो अल्कलाइन नेचर के होते हैं। और सेवन, अ, सेवन जो होता है, जो वाटर का है वो होता है न्यूट्रल होता है, उसकी वो जब पीएच वैल्यू 7 होती है तो वो ना तो एसिडिक होता है और ना ही अल्कलाइन होता है।
आ, अब है रुधिर दाब जो नापा जाता है, रुधिर दाब को जो नापा जाता है वो होता है हम लोगों का स्फाइग्नोमीटर, स्फाइग्नोमीटर कहलाता है। रुधिर दाब नापने का यंत्र जो होता है वो स्फाइग्नोमीटर कहलाता है। उससे हम लोग रुधिर दाब को नापते हैं, स्फाइग्नोमीटर नामक यंत्र के द्वारा किया जाता है। ब्लड जो नॉर्मल पर्सन होता है उसका होता है one twenty by eighty M M millimetre. Adult human जो होते हैं, एडल्ट ह्यूमन में ब्लड का निर्माण जो होता है अस्थि मज्जा बोन मेरो में होता है और एम्ब्रियो स्टेज, स्टेज मतलब भ्रूण अवस्था में इसका निर्माण यकृत लीवर में, यानी यकृत लीवर में होता है एम्ब्रियो स्टेज में। और एडल्ट जो होते हैं, वयस्क होते हैं, उनका, उनमें जो ब्लड का निर्माण होता है वो बेन, बोन मेरो अस्थि मज्जा में होता है। रक्त का संगठन क्या, कंपोजिशन। रक्त में 55% जो होता है plasma होता है और 45% जो होते हैं रुध-, रुधिराणु या रक्त कणिकाएं ब्लड कार्पसल्स होती हैं। और जो plasma हमारा है उसमें ये क्वेश्चन बनते हैं हमारे कि रक्त में plasma कितने परसेंट पाया जाता है, तो 55%। और plasma में कितना परसेंट जल है ये भी क्वेश्चन बना है, तो plasma में 90% जल होता है और 7% जो होता है प्रोटीन, और लवण जो होते हैं वो 0.9%, ग्लूकोज होता है 0.1%, और अन्य जो होते हैं, अन्य सबस्टेंसेज जो होते हैं वो 2% होते हैं। और ब्लड कार्पसल्स भी हमारे तीन तरह के होते हैं, RBC red blood corpuscles, WBC white blood corpuscle और platelets रक्त बिंबाणु। इन सबको अलग अलग हम लोग डिस्कस करेंगे। पहले हम लोग रक्त कणिकाएं देखते हैं, ब्लड कार्पसल्स देखते हैं। तो आ, लाल रक्त कणिकाएं, इसमें पहला हम लोगों का है कि कौन सा, लाल रक्त कणिकाएं। लाल रक्त कणिकाएं हमारी जो होती है, इसका वैज्ञानिक नाम, वैज्ञानिक नाम कहलाता है एरिथ्रोसाइट। वैज्ञानिक नाम है एरिथ्रोसाइट, वैज्ञानिक नाम है। और ये पाया जाता है अस्थि मज्जा में, इसका निर्माण जो होता है वो अस्थि मज्जा में होता है। और भ्रूण, ये भ्रूण कह लें कि वयस्क, इसका निर्माण वयस्क अवस्था में अस्थि मज्जा में और भ्रूण अवस्था में होता है, भ्रूण अवस्था में होता है यकृत में। तो भ्रूण जब ये होता है तो यकृत में, यकृत में होता है। लाइफ टाइम होता है 120, लाइफ टाइम जो है इसका वन ट्वेंटी डेज होता है। इसमें केंद्रक नहीं पाए जाते, केंद्रक नहीं पाए जाने के कारण ये वन ट्वेंटी डेज तक ही रह पाता है, जीवित रह पाता है। और इसका डेथ जो होता है प्लीहा में होता है, डेथ जो होता है प्लीहा में होता है। और इसे एरिथ्रोसाइट भी कहते हैं, एरिथ्रोसाइट कहते हैं। डिस्क के आकार वाली कोशिकाएं मध्य में अवतल होता है। तो यहाँ पे आप देखें कि डिस्क के आकार, ये rbc है, डिस्क के आकार की है और मध्य में कैसा है, अवतल आकृति है। लाइफ टाइम सौ से हंड्रेड से वन ट्वेंटी डेज होता है। खराब हुई rbc जो होती है स्प्लीन, प्लीहा जो था में जाकर नष्ट हो जाती है। स्प्लीन को rbc का कब्र भी कहते हैं, ग्रेवी ग्रेवयार्ड भी कहते हैं। ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ है। और इसे ब्लड बैंक ऑफ rbc भी कहते हैं। ये भी क्वेश्चन आपके परीक्षाओं में आ चुका है। rbc में न्यूक्लियस नहीं पाया जाता है, आ, केंद्रक नहीं पाया जाता है। तो ये कॉन्सेप्ट था। आ, लेकिन कुछ अपवाद है, एक्सेप्शन है, जैसे ऊंट है, एक लामा प्रजाति के जीव होते हैं, उसके rbc में न्यूक्लियस भी पाया जाता है। अब rbc का वर्क क्या है? rbc का मूर्ख मुख्य कार्य जो है ऑक्सीजन का परिवहन है। rbc में हीमोग्लोबिन नामक प्रोटीन पाया जाता है। ये भी कि हीमोग्लोबिन क्या है, वसा है, कार्बोहाइड्रेट है, ये क्वेश्चन बना हुआ है। आ, प्रोटीन है, तो यहाँ पे ऑप्शन कौन सा हो जाएगा आपका करेक्ट, प्रोटीन। तो हीमोग्लोबिन जो होता है एक प्रोटीन होता है, आपको ये ध्यान देना है कि हीमोग्लोबिन प्रोटीन होता है। हीमोग्लोबिन के कारण ही रक्त, रक्त लाल रंग का होता है, रक्त का जो रंग होता है वो लाल होता है हीमोग्लोबिन के कारण। और हीमोग्लोबिन में क्या पाया जाता है, आयरन पाया जाता है, ये भी ध्यान देना है आपको। आ, लाल रक्त कणिकाएं जो होता है दो आ, शब्दों से मिलकर बना है, एक तो हीमेटिन आ, जिसमें लौह तत्व पाया जाता है और दूसरा ग्लोबिन, आ, ग्लोबिन यह प्रोटीन है, ग्लोबिन प्रोटीन है। और ये तो मेटल्स और हीमेटिन जो होता है लौह तत्व होता है, तो ये आपका हीमेटिन कहलाता है। कॉकरोच में सफ़ेद रंग का रक्त होता है जिसको हीमोलिम्फ बोलते हैं, हीमोलिम्फ सफ़ेद रंग का रक्त होता है। ऑक्टोपस में नीले रंग का रक्त, ये कॉकरोच है आपका और ये ऑक्टोपस है। तो जो कॉकरोच है उसमें सफ़ेद रंग का रक्त होता है जिसको हीमोलिम्फ बोलते हैं। ऑक्टोपस में नीले रंग का रक्त होता है जिसे हीमोसाइनिन बोलते हैं, हीमोसाइनिन कहते हैं। आ, हीमोलाइसिस रक्त में rbc, जैसे ये एक तरह से कह लें कि हीमोसाइस हीमो लाइसिस का मतलब क्या है, तो रक्त में rbc का बढ़ना हीमोलाइसिस कहलाता है। रक्त में अगर rbc की संख्या बढ़ जाए तो उसको बोलते हैं हीमोलाइसिस। आ, सोते समय rbc की संख्या घटती है, लगभग पाँच परसेंट घट जाती है। ऊंचाई पर जाने पर इनकी संख्या बढ़ती है, लगभग तीस परसेंट बढ़ जाती है। rbc की संख्या जब डिक्रीज होती है, घटती है, तो एनीमिया नामक रोग हो जाता है, आयरन की कमी हो जाती है, रक्त की कमी हो जाती है। rbc का अगर नंबर्स ऑफ काउंट्स है, rbc अगर डिक्रीज कर रहा है, घट रहा है, तो एनीमिया होगा, आयरन की कमी होगी और रक्त की कमी होगी। अगर rbc की संख्या बढ़ जाती है, इंक्रीज हो जाती है, तो उस स्टेज को बोलते हैं पॉलीसाइथीमिया, पॉलीसाइथीमिया कहते हैं। और ये कंडीशन तो ऊंचाई पर जाने पर, गर्भधारण के समय त्वचा पर धब्बे बन जाते हैं, तो ये होता है पॉलीसाइथीमिया। आ, लाल रक्त कणिकाएं में एक थैलेसीमिया नामक रोग होता है और थैलेसीमिया एक आनुवांशिक रोग है, आनुवांशिक रोग है। और इस आनुवंशिक रोग को, आ, इस रोग से होने पर शरीर में हीमोग्लोबिन निर्माण की प्रक्रिया में गड़बड़ी आ जाती है। जो हीमोग्लोबिन, आ, की निर्माण की प्रक्रिया उसमें गड़बड़ी हो जाती है, जिसके कारण रक्त क्षीणता, आ, खून की कमी के लक्षण प्रकट होते हैं, खून की कमी हो जाती है। तो ये थैलेसीमिया, आ, आप याद रखें कि यह अनुवांशिक, आ, रोग है और इसमें क्या होता है कि रोग में होने से शरीर में हीमोग्लोबिन निर्माण की प्रक्रिया में गड़बड़ी हो जाती है, जिसके कारण रक्त क्षीणता, आ, खून की कमी के लक्षण प्रकट होते हैं। अब आते हैं हम लोग W B C, white blood corpuscles, श्वेत रक्त कणिकाएं। यहाँ पे आप देखें कि अगर कैसी हैं। वैज्ञानिक नाम है ल्यूकोसाइट। इसका निर्माण भी अस्थि मज्जा में होता है और इसकी जो मृत्यु होती है वो रक्त में ही होती है। आ, जैसे कि हम लोगों ने rbc को देखा तो, तो rbc की जो मृत्यु होती है वो किस में होती है, वो प्लीहा में जाकर होती है, स्प्लीन में होती थी, लेकिन इसका मृत्यु जो होती है रक्त में ही होती है। और लाइफ टाइम होता है टू से फोर डे, कुछ बुकों में बारह से तेरह दिन भी दिया रख दिया है, आ, लेकिन इससे टेंशन नहीं लेने का, क्योंकि अगर, अगर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आता है तो दोनों तो होगा नहीं, कोई एक होगा, ये दो से फोर या ट्वेल्व से थर्टीन, तो जो एक ऑप्शन होगा आप उसको लगाइए। आ, डेथ आ, दो जगहों पर, एक तो आ, यहाँ पे मृत्यु रक्त में, ये प्लीहा में नहीं होता है, निर्माण कई जगहों पर होता है। एक तो अस्थि मज्जा में भी निर्माण होता है, लिम्फ नोड में भी होता है। ये भी क्वेश्चन आया हुआ है, जब हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करेंगे तो उसमें आप देखेंगे कि लिम्फ नोड वाला भी क्वेश्चन है। और कभी-कभी यकृत और प्लीहा में भी निर्माण होता है, यानी आ, rbc की मृत्यु कहाँ पे होती है? rbc की मृत्यु जो होती है वो प्लीहा में होती है, लेकिन डब्ल्यू सी बी, wbc का निर्माण कहाँ पे होता है? प्लीहा में होता है। ये आप ध्यान देना है कि अस्थि मज्जा, लिम्फ नोड और कभी-कभी यकृत में भी निर्माण होता है और प्लीहा में भी निर्माण होता है। और wbc की खासियत है कि इसमें न्यूक्लियस भी पाया जाता है, तो wbc में न्यूक्लियस भी हमारा पाया जाता है। आ, अब आते हैं हमारे आ, हमारे शरीर में कार्य क्या है, वर्क क्या है, तो ये भी वेरी इंपॉर्टेंट है। प्रतिरक्षी तंत्र जो हमारा शरीर है उसके इम्यून सिस्टम को मजबूत करता है, बढ़ाता है और रोगों से सुरक्षा पर इन्हें गार्ड सेल भी कहते हैं, रक्त का पुलिसमैन भी कहते हैं और शरीर की रक्षा प्रणाली का सैनिक सोल्डर भी कहते हैं। ये कहते आ, सैनिक सोल्डर भी इसको आ, कहते हैं wbc को। तो ये देखिए गार्ड सेल कहलाता है, ये रक्त का पुलिसमैन भी कहलाता है, इसको रक्त का पुलिसमैन भी कहते हैं और शरीर की रक्षा प्रणाली का सैनिक सोल्डर, सैनिक सोल्डर भी कहते हैं। अब श्वेत रक्त कणिकाएं हैं तो wbc जो होती हैं बेसिकली दो तरह की होती है, एक कणिका युक्त ग्रेनुलोसाइट और एक जो होती है वो अकणिका युक्त। एक तो कणिका युक्त है और दूसरी जो है अकणिका युक्त, जिसको एक ग्रेनुलोसाइट कहते हैं, एक को बोलते हैं ग्रेनुलोसाइट। ग्रेनुलोसाइट भी तीन तरह का है हमारा, ग्रेनुलोसाइट भी तीन तरह का है, न्यूट्रोफिल्स, बेसोफिल, बासोफिल भी बोलते हैं, इओसिनोफिल्स कहलाता है। और ये जो हमारा अकणिका युक्त होती है मोनोसाइट होती है और लिम्फोसाइट भी होती है, मोनोसाइट और ये लिम्फोसाइट। तो ये देखें मोनोसाइट सबसे बड़ी होती है wbc. अब ये क्या है कि इनमें जो श्वेत रक्त कणिकाओं में दो तरह की, एक तो कणिका युक्त थी, यहाँ पे देखें न्यूट्रोफिल्स है, न्यूट्रोफिल्स हमारा है, आ, कह दें न्यूट्रोफिल्स, न्यूट्रोफिल्स है, बासोफिल्स है, बासोफिल्स, न्यूट्रोफिल्स, बासोफिल्स और दूसरा है यहाँ पे कह दें इओस्नोफिल, इस्नोफिल, मोनोसाइट और लिम्फोसाइट, ये हैं हमारे। तो ये आ, कह दें कि जो न्यूट्रोफिल्स है, बासोफिल्स है और ये न्यूट्रोफिल्स, बासोफिल्स, इओसिनोफिल ये कणिका युक्त है और ये जो मोनोसाइट है, लिम्फोसाइट है वो कणिका विहीन है। और अब इसकी खासियत क्या है, देखें कि कुछ न्यूट्रोफिल्स का काम क्या है। wbc का सबसे अधिक भाग जो होता है न्यूट्रोफिल्स ही होता है। wbc का सबसे अधिक भाग न्यूट्रोफिल्स होता है और हमला करने वाले बैक्टीरिया पर हमला कर देते हैं और उन्हें अपनी गिरफ्त में ले लेते हैं। न्यूट्रोफिल्स का काम है। अगर कोई बैक्टीरिया है अंदर चला गया तो सबसे पहले यही एक्टिव होगा और बैक्टीरिया को चारों तरफ से घेर लेगा अपनी गिरफ्त में। बासोफिल थक्का रोधी तरल हिपेरिन, बासोफिल में ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, बासोफिल्स वाला भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। हिपेरिन यहीं से स्राव करता है जो विशिष्ट एंटीजन, एंटीजन के खिलाफ ब्लड सेल में थक्के जमाने का काम आता है। यानी बासोफिल्स ही थक्के जमाने के भी काम आता है ब्लड सेल में, और हिपेरिन का स्राव करता है। और लिम्फोसाइट एंटीबॉडी उत्पादित करता है जो एंटीजन से शरीर की रक्षा करता है और संक्रमण के खिलाफ हमें प्रतिरोधक क्षमता प्रदान करता है। ये इसे मेमोरी सेल भी, लिम्फोसाइट को मेमोरी सेल भी कहते हैं। आ, अब है रक्त बिंबाणु। ये होता है रक्त बिंबाणु का आकार आप देखें तो जो हमारा रक्त बिंबाणु है ऐसे है रक्त बिंबाणु हमारे इस तरह से होते हैं। और इसका जो वैज्ञानिक नाम है थ्रोम्बोसाइट है। निर्माण जो होता है इसका अस्थि मज्जा में होता है, मृत्यु एस्प्लीन में होती है और लाइफ टाइम होता है थ्री से फाइव डे। और यहाँ पे भी ये इसका नहीं है, इसका निर्माण नहीं है, ये तो wbc का है। आ, और न्यूक्लियस इसमें भी नहीं पाया जाता है। और ये जो निर्माण वाला है ये इसका नहीं था, wbc का था। तो ये हम लोगों का आ, कहते हैं कि रक्त बिंबाणु है। और ये plasma, plasma रक्त का तरल घटक है जिसमें rbc, wbc और platelets जो होते हैं तैरते रहते हैं। आ, इसका 90% भाग जो होता है जल होता है। बिलिरुबिन के कारण इसका रंग हल्का पीला होता है, तो यानी plasma में बिलिरुबिन पाया जाता है। आप देखे होंगे कि कहीं पे अगर चोट लग जाती है, ब्लड का अगर स्राव होता है तो कुछ देर बाद उस पर हल्का पीला पीला चिपचिपा पदार्थ जम जाता है, तो उसी को बोलते हैं बिलिरुबिन। बिलिरुबिन में ये देख लिया कि हम 90% तो वाटर होता है, खनिज लवण ग्लूकोज भी होते हैं जो एनर्जी देते हैं, और तीन तरह के प्रोटीन होते हैं। ग्लोबुलिन मुख्य रूप से रक्षा तंत्र में शामिल होता है, एल्बुमिन परासरणी संतुलन या दाब को बनाए रखने में आ, मदद करता है, और फ्राई फाइब्रिनोजोन जो होता है स्पंदन कारक के रूप में कार्य करता है। जो फाई फाइब्रिनोजेन है वो स्पंदन, स्पंदन का मतलब आ, रक्त की क्लोटिंग, क्लोटिंग जो होती है उसके आ, यूज होता है। तो फ्राई फाई सॉरी सॉरी फाइब्रिनोजोन जेन जो है स्पंदन कारक के रूप में ये कार्य करता है।
अब हम लोग आते हैं क्वेश्चन पर, जो MCQ क्वेश्चन है, आ, बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लगभग 90 क्वेश्चन को मैंने कलेक्ट किया है और ये सभी किसी न किसी एग्जाम्स में आए हुए हैं। तो देखते हैं हम लोग क्वेश्चन क्या है। रक्त के मुख्य कार्य है, मुख्य कार्य क्या क्या है? परिवहन, सुरक्षा, प्रोटेक्शन, विनियमन, रेगुलेशन, उपयुक्त सभी। तो रक्त जो होता है कि ये तीनों काम करता है, परिवहन भी करता है, सुरक्षा भी देता है, विनियमन भी करता है। यानी अगर एक्सप्लेनेशन दें तो रक्त के तीन मुख्य कार्य हैं, परिवहन, संरक्षण और विनियमन। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग लेते हैं। क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ रक्त द्वारा ट्रांसपोर्ट किया जाता है? फेफड़े और शरीर के बाकी हिस्सों के बीच ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, यकृत और गुर्दे द्वारा डिटॉक्सीफाई या हटाए जाने वाले अवशिष्ट उत्पाद, पाचन क्रिया से पोषक तत्व। तो ये भी जो होता है उपयुक्त सभी होगा। यहाँ पे रक्त फेफड़े और शरीर के बाकी हिस्सों के बीच ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड जैसे गैसों सहित कई पदार्थों को स्थानांतरित करता है। पाचन तत्व, पोषक तत्व यकृत और गुर्दे द्वारा डिटॉक्सीफाई या हटाए जाने वाले अवशिष्ट उत्पाद ग्रंथियों से हार्मोन, कोशिकाओं, त्वचा से गर्मी, आ, गर्म, त्वचा से गर्मी जो शरीर के तापमान को विनियमित करने में मदद करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त होता है एक उपकलित ऊतक, एक संयोजी ऊतक, ए और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो एक कनेक्टिव टिश्यू होता है, संयोजी ऊतक होता है। तो ये आ, होगा हम लोग का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त शरीर में क्या कार्य करता है? भोजन पाचन में सहायक है, सारे शरीर में ऑक्सीजन पहुंचाता है, खड़े होने में सहायता करता है, तरलता बनाए रखता है। यानी ये सारे शरीर में किसको पहुंचाता है? आ, सारे शरीर में ऑक्सीजन को पहुंचाता है। तो ये हम लोग का होगा ऑक्सीजन, इसका आंसर आ, आ, सारे शरीर में ऑक्सीजन को पहुंचाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक व्यक्ति में लगभग मिलियन, आ, मिलियन मिलीमीटर में रक्त होता है। आ, पाँच से पाँच दशमलव पाँच, चार से चार दशमलव पाँच, तीन से, ये तो हम लोग देखे थे फाइव से, आ, फाइव से सिक्स होता है। आ, तो फाइव से सिक्स ये बन जा रहा है हम लोगों का। तो फाइव से, और महिलाओं में तो इससे आधा लीटर कम, तो ये इसमें फिट बैठेगा ऑप्शन ए में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का, मानव रुधिर का पीएच होता है, ये भी हम लोग देखे थे सेवन पॉइंट फोर मानव आ, ये जो होता है अल्कलाइन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, क्वेश्चन कह रहा है मानव के खून का पीएच होता है अधिक अम्लीय कम क्षारीय। तो वहाँ पे हम लोग बोले थे बोले थे कि दुर्बल, तो दुर्बल का मतलब वीक अल्कलाइन होता है, तो कम क्षारीय होता है, तो ये ऑप्शन बी हमारा करेक्ट होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग लेते हैं, मानव रक्त यदि अम्लीय हो जाए तो क्या होगा? हीमोग्लोबिन की ऑक्सीजन वहन क्षमता बढ़ जाएगी, हीमोग्लोबिन की ऑक्सीजन वहन क्षमता कम हो जाएगी, rbc गणना बढ़ जाएगी, rbc गणना कम हो जाएगी। तो हीमोग्लोबिन के ऑक्सीजन वहन की क्षमता जो होती है वो कम हो जाएगी। आ, कणिकाओं के बिना रक्त के तरल अंश को कहते हैं उत्तक तरल, plasma, सीरम, लसिका। तो plasma कहते हैं उसको। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का, प्राकृतिक कोलाइड कौन सा है? इक्षु शर्करा, यूरिया, सोडियम कोलाइड, रक्त। तो रक्त जो होता है प्राकृतिक कोलाइड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोग का, मानव रक्त में कोशिकीय अंश का कितना प्रतिशत plasma होता है? तो 55%। ये तो देख रहे 45% कणिकाएं होती है और 55% जो होता है plasma होता है, और plasma में 90% जल होता है। एक हल्के पीले रंग का गाढ़ा तरल पदार्थ जो रक्त के आयतन का लगभग 55% होता है। ये भी देखिए दूसरे रूप में क्वेश्चन को रख दिया गया, plasma. तो ये हम लोग का आंसर होगा plasma. नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोग का, मानव रक्त plasma में प्रायः पानी का प्रतिशत की मात्रा कितने परसेंट होती है? तो 90% हम लोगों ने देखा, तो यहाँ पे ऑप्शन तो यही बन रहा है डी, तो 90 से 92% तक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का, निम्न में से कौन plasma प्रोटीन नहीं है? प्रोथ्रोम्बिन, हीमोग्लोबिन, फाइब्रिनोजेन, ग्लोब्यूलिन। तो अभी हीमोग्लोबिन तो उसमें होता नहीं है, तो हीमोग्लोबिन ये हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का, रक्त का ग्लूकोज स्तर सामान्यतः व्यक्त किया जाता है ग्राम प्रति लीटर में, मिलीग्राम प्रति डेसीलीटर में, एच एम पारे के एम एम में मिले भाग प्रति मिलियन में। तो मिलीग्राम प्रति डेसीलीटर में रिप्रेजेंट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का, वयस्कों में खाली पेट रुधिर ग्लूकोज का स्तर आ, होता है। तो खाली पेट जो होता है वो 100 के करीब करीब होता है, तो ये 100 हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का, मानव रुधिर में कोलेस्ट्रॉल सामान्य सामान्य स्तर क्या है? तो कोलेस्ट्रॉल का सामान्य स्तर जो होता है वो 180 से दो टू हंड्रेड तक होता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोगों का है, वयस्क पुरुष में rbc की सामान्यतः संख्या होती है, तो rbc की सामान्य संख्या जो होती है वो five point four million, five point four million होता है। रक्त उत्पत्ति कहाँ होती है? तो रक्त उत्पत्ति, रक्त की उत्पत्ति, आ, हिंदी बड़ा क्लिष्ट है इसका, आ, रक्त की उत्पत्ति है तो ये बोन मेरो में होता है, अस्थि मज्जा में।
नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोगों का है, आ, लाल रक्त कोशिकाओं के निर्माण के लिए शरीर का कौन सा अंग जिम्मेदार है? तो ये भी हम लोग का अस्थि मज्जा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल रुधिर कणिकाएं में बनती है, तो लाल रुधिर नीला अस्थि मज्जा, लाल अस्थि मज्जा में ही बनती है। आ, काला अस्थि मज्जा, श्वेत अस्थि मज्जा और नीला अस्थि मज्जा में नहीं बनती है, ये लाल अस्थि मज्जा में बनती है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोग का, लाल रक्त कणिकाओं का औसत जीवन काल लगभग कितने समय का होता है? तो हम लोगों ने देखा था कि न्यूक्लियस नहीं पाया जाता है, तो ये अधिक से अधिक फोर मंथ तक यानी वन ट्वेंटी डे तक जी सकती, जीवित रह सकती हैं। तो हंड्रेड से वन ट्वेंटी डेज तक ये जीवित रह सकती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, पुरानी और नष्ट प्राय लाल रक्त कणिकाएं कहाँ नष्ट होती हैं? तो ये तो प्लीहा आकृति में होती नहीं, आमाशय में होती नहीं, अस्थि मज्जा में तो इनका निर्माण होता है। तो ये हम लोगों का हो गया। निम्नलिखित में से कौन सा मानव शरीर के विभिन्न अंगों का ऑक्सीजन वाहक है? तो ऑक्सीजन का वाहन डब्ल्यू बी rbc करता है, तो ये हो जाएगा rbc. नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का, बहुत अधिक ऊंचाई पर मनुष्य की लाल रुधिर कणिकाएं, क्या अभी हम लोग देखें कि संख्या बढ़ जाती है, तो लाल रुधिर थर्टी परसेंट जो होता है इनकी संख्या इंक्रीज कर जाती है। तो आ, संख्या जो होती है बहुत अधिक ऊंचाई पर जाएंगे तो संख्या क्या होगी, बढ़ जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का, आ, कह रहा है रक्त में rbc के बढ़ने की कौन सी स्थिति बन जाती है? एनीमिया, पॉलीसाइथेमिया, हीमोफीलिया, ल्यूकेमिया। तो अभी हम लोग देखें पॉलीसाइथेमिया, पॉलीसाइथेमिया हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का, एक स्थिति ऐसे है जिसमें रक्त में लाल कोशिकाओं को, कोशिकाओं की हीमोग्लोबिन की कमी होती है, हीमोग्लोबिन की कमी होती है, कौन सा है? तो एनीमिया में हीमोग्लोबिन की कमी हो जाती है, छोटे बच्चों में तो अक्सर होता है। मानव शरीर में रक्त के अपर्याप्त आपूर्ति को कहते हैं हेमरेज, हाइपरमिया, इस्कीमिया, हीमेस्टिया। तो इस्कीमिया कहलाता है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का, निम्नलिखित में से किसको लाल रक्त कोशिकाओं की कब्रगाह कहते हैं? ये आपको थियरी पार्ट में हम लोगों ने देखा था कि किसको कब्रगाह कहते हैं, तो ये आ, प्लीहा है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर का रक्त बैंक कहलाता है, तो रक्त बैंक भी प्लीहा को ही कहते हैं और कब्रगाह भी कहते हैं, तो ये इसका भी आंसर प्लीहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, और wbc का बनना और rbc का विनाश करना है, ये थियरी में हम बताए थे आपको कि wbc का बनना और rbc का विनाश होना कहाँ पे होता है। आर wbc प्लीहा में बनता भी है और rbc का तो विनाश ही होता है, तो ये इसका आंसर भी आ, सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल रक्त कोशिकाओं का रंग निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण होता है? हीमोग्लोबिन, साइटोक्रोम, क्लोरोफिल, हीमोसाइनिन। तो हीमोग्लोबिन के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोगों का है, हीमोग्लोबिन का मुख्य घटक है श्वेत रक्त कणिकाएं, लाल रक्त कणिकाएं, plasma, सभी विकल्प सही है। तो लाल रक्त कणिकाएं होती हैं। नेक्स्ट है हम लोगों का, हीमोग्लोबिन क्या होता है? विटामिन, प्रोटीन, ये भी थियरी पार्ट में मैंने बताया था कि हीमोग्लोबिन क्या है, तो ये प्रोटीन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग, निम्नलिखित निम्न में से वर्णक प्रोटीन क्रोमोप्रोटीन कौन सा है? म्यूसिन, पेप्टिन, पेप्टोन, हीमोग्लोबिन। तो क्रोमो वर्णक प्रोटीन जो होता है वो हीमोग्लोबिन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा हीमोग्लोबिन का एक प्राथमिक कार्य है? बैक्टीरिया का विनाश करना, ऊर्जा का उपयोग करना, ऑक्सीजन का वहन करना, रक्तअल्पता होने से रोकना। तो यानी ऑक्सीजन, इसका मुख्य कार्य ऑक्सीजन का जो होता है वहन करना होता है। निम्नलिखित में से कौन सी गैसें रक्त में ऑक्सीजन ले जाने की क्षमता को कम करती हैं? Nitrous oxide, carbon monoxide, carbon dioxide, nitric oxide. तो कार्बन मोनोऑक्साइड जो होते हैं ऐसी गैस है जो ऑक्सीजन को ले जाने की क्षमता को आ, कम करती है। निम्नलिखित में से कौन सी वायु प्रदूषण ऑक्सीजन की अपेक्षा अधिक शीघ्रता से रक्त के हीमोग्लोबिन में घुल जाता है? तो pan carbon dioxide, carbon monoxide ही आ, होता है जो रक्त में रक्त के हीमोग्लोबिन में आसानी से घुल जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा रक्त के हीमोग्लोबिन के साथ अनुत्क्रमणीय संश्लिष्ट बनाता है? कार्बन डाइऑक्साइड, शुद्ध nitrogen gas, carbon monoxide, carbon di. तो कार्बन मोनो यानी यहाँ पे हम देख रहे हैं कि रक्त के साथ कोई भी गैस है तो वो कार्बन मोनोऑक्साइड ही आ रहा है आंसर में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीमोग्लोबिन की निम्न में से किसके साथ उच्चतम समानता है? फिर यहाँ पे भी कार्बन मोनोऑक्साइड ही, तो ये भी कार्बन मोनोऑक्साइड। नेक्स्ट जो है क्वेश्चन है हम लोगों का, मानव रक्त में कार्बन डाइऑक्साइड परिवहनित होती है, परिवहनित होती है किसके द्वारा? सोडियम बाइकार्बोनेट के रूप में इसका परिवहन होता है, तो ये आ, सोडियम बाइकार्बोनेट। नेक्स्ट है, रक्त में रक्त में अधिकांश CO2 ले जाया जाता है एरिथ्रोसाइट के भीतर plasma में घुलकर कार्बोनिक एसिड के रूप में पोटेशियम, तो ये कार्बोनिक एसिड के रूप में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त में हीमोग्लोबिन एक सम्मिश्र प्रोटीन है जिसमें भरपूर मात्रा में पाया जाता है। लौह तत्व, आयरन हम बताए थे आपको, लौह तत्व पाया जाता है, रजत, तांबा और स्वर्ण नहीं पाए जाते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का, हीमोग्लोबिन और मायोग्लोबिन दोनों के निर्माण के लिए आवश्यक है। Vitamin B twelve, vitamin A, calcium, iron. तो आपको बता दें कि जो ब्लड होता है उसमें विटामिन बी पाया जाता है, बी ट्वेल्व होता है, बी सिक्स भी पाया जाता है, तो ये बी ट्वेल्व होगा इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोगों का है, आ, मानव शरीर का निम्नलिखित में से कौन सा भाग रक्त द्वारा शरीर के शेष भागों से लाई गई कार्बन डाइऑक्साइड का निष्कर्षण करता है? वायुनली, स्वरतंत्र, श्वास नलिका और वायु कोशिका, एल्वियोली। तो ये आ, लास्ट वाला ऑप्शन डी करेक्ट होगा। किस प्राणी के जीवद्रव्य में हीमोग्लोबिन का विलय हो जाता है? मेढक, मत्स्य, मानव, केचुआ। तो केचुआ में हीमोग्लोबिन का जो होता है विलय हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग लेते हैं, निम्न में कौन मनुष्य में श्वसन रंजक है? हीमोसाइनिन, हीमोइरिथियन, कैरोटीन, हीमोग्लोबिन। तो ये हीमोग्लोबिन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग लेते हैं, हीमोग्लोबिन के संदर्भ में निम्नलिखित में से सही कथन कौन सा है? यह रक्त में ऑक्सीजन का परिवहन करता है, तो सही है। यह लौह युक्त यौगिक है, भी सही है। यह कुछ रोगों के विरुद्ध प्रतिरक्षा प्रदान, तो ये सही नहीं है। यह रक्त के लाल रंग प्रदान करता है, ये यानी थ्री को काट देते हैं, बाकी सब सही है। तो वन टू फोर यानी ऑप्शन बी हम लोगों का करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, रक्त में एक ग्राम हीमोग्लोबिन द्वारा ऑक्सीजन की कितनी मात्रा का परिवहन होता है? तो 1.3 मिलीलीटर ऑक्सीजन का परिवहन होता है एक ग्राम हीमोग्लोबिन के द्वारा। शरीर में निम्न में से कौन संक्रमण से हमारी रक्षा करता है? हीमोग्लोबिन, rbc, wbc. तो रक्षा की बात करें, जब संक्रमण से रक्षा की बात करें तो वहाँ पे डब्ल्यूसी ही आएगा, wbc होगा। और रक्तता एनीमिया में निम्नलिखित में से किसकी मात्रा कम हो जाती है? तो एनीमिया में ही, हीमोग्लोबिन की मात्रा जो होती है वो कम हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का, जब रक्त में ऑक्सीजन की सांद्रता की कमी आती है तो श्वास की गति आ, क्या होगी? श्वास की गति जो होती है बढ़ जाएगी, इंक्रीज कर जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का, और रक्तता किसकी कमी के कारण होता है? Riboflavin, thiamine, folic acid, niacin. तो फॉलिक एसिड की कमी के कारण अरक्तता होती है। नेक्स्ट है हम लोगों का, किस विटामिन की कमी होने पर प्राणासी प्राणासी रक्तता हो जाती है? तो ये विटामिन क्योंकि यही रक्त में पाया जाता है तो विटामिन बी ट्वेल्व होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, थैलेसीमिया के रोग में शरीर में निम्न के संश्लेषण की क्षमता नहीं रखती, विटामिन डी, हार्मोन, हीमोग्लोबिन। यानी अनुवांशिक रोग था थैलेसीमिया, आपको बताए थे rbc अनुवांशिक रोग है जिसमें हीमोग्लोबिन की गड़बड़ी पैदा हो जाती है, बनता नहीं है, तो हीमोग्लोबिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का, जब कोई बाहरी पदार्थ मानव रुधिर प्रणाली में प्रविष्ट होता है तो प्रतिक्रिया कौन प्रारंभ करता है? तो सबसे पहले प्रतिक्रिया कौन देगा? wbc. तो wbc प्रतिक्रिया देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त में ग्लाइकेटेड हीमोग्लोबिन का स्तर कई कारकों से प्रभावित होता है, निम्नलिखित में से कौन से उनमें से एक नहीं है? रक्त की कमी, आयरन की कमी, याददाश्त की कमी, गर्भावस्था। तो याददाश्त की कमी तो रक्त से कोई लेना देना नहीं है, तो ये हो जाएगा हम लोगों का आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का, श्वेत रक्त कोशिकाओं का मुख्य कार्य क्या है? ऑक्सीजन पहुंचाना, संक्रमण से लड़ना। तो जब भी आ, संक्रमण आता है तो wbc ही आपको सोचना है कि wbc इसका आंसर होगा। आ, सबसे बड़ा श्वेत रुधिराणु है, तो सबसे बड़ा बिंब आ, ये आ, देखें मोनोसाइट, मोनोसाइट था आ, मोनोसाइट, तो सबसे बड़ा आ, मोनोसाइट बताए भी आपको। और लिम्फोसाइट जो होता है छोटा होता है, मोनोसाइट सबसे बड़ा होता है। नेक्स्ट है, मानव के श्वेत रक्त कणों आ, का व्यास होता है लगभग 0.007 मिलीमीटर, यानी ऑप्शन ये ही करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ल्यूकेमिया या रक्त कैंसर का लक्षण निम्न में से किसके असामान्य वृद्धि से है? तो रक्त कैंसर की बात आती है तो wbc ही होता है, wbc होता है, तो श्वेत रक्त कोशिकाएं wbc की संख्या उसमें घट जाती है रक्त कैंसर में। ल्यूको ल्यूकोपेनिया है, ये तो अभी हम लोग देखे थे कि wbc का तो श्वेत रक्त कोशिकाओं में असामान्य कमी, तो ये wbc हो जाएगा आपका आ, कमी। रुधिर में श्वेत रक्त कणिकाओं की अत्यधिक मात्रा में उपस्थिति के को रोग विज्ञान की भाषा में कहते हैं एनेक्सिया, ल्यूकेमिया, एनीमिया, सेप्टीमिया। तो ये ल्यूकेमिया है रक्त कैंसर। नेक्स्ट है रक्त कैंसर ल्यूकेमिया बीमारी की रोकथाम के लिए प्रयोग किए जाने वाला रेडियो समस्थानिक है आयोडीन 131, सोडियम 24, फास्फोरस 32, कोबाल्ट 60। तो ये, ये फास्फोरस 30 जो है रक्त कैंसर में इस्तेमाल होता है, इसका यूज होता है, रेडियो समस्थानिक है, रेडियो आइसोटोप है और इसका इस्तेमाल होता है रक्त कैंसर के इलाज में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन श्वेत रक्त कोशिकाएँ भक्षक कोशिका रक्त कोशिका भक्षक कोशिका नहीं, न्यूट्रोफिल, लिम्फोसाइट, इओसिनोफाइल, मोनोसाइट। तो यहाँ पे आ, कह दें कि सी इओसिनोफिल, इओसिनोफिल जो होता है भक्षक कोशिका नहीं है। नेक्स्ट है, रोग प्रतिकारकों को उत्पन्न करने वाला सेल कौन सा है? Red blood cell, neutrophil, lymphocyte, platelet. तो ये लिम्फोसाइट है। रोग प्रतिकारकों को उत्पन्न करने वाला सेल जो होता है वो लिम्फोसाइट होता है। नेक्स्ट है हम लोगों का, रुधिर के plasma में निम्नलिखित में से किसके द्वारा एंटीबॉडी निर्मित होती है? मोनोसाइट, लिम्फोसाइट, इओसिनोफिल, न्यूट्रोफिल्स। तो ये लिम्फोसाइट, लिम्फोसाइट द्वारा जो होता है एंटीबॉडी का निर्माण किया जाता है। नेक्स्ट है, लिम्फोसाइट द्वारा उत्पन्न रक्षक प्रोटीन है हीमोग्लोबिन, फ्लावोप्रोटीन, बिल बिली प्रोटीन, इम्यूनोग्लोबुलिन। तो ये इम्यूनोग्लोब्यूलिमी ग्लोब्यूलिन है। नेक्स्ट है, न्यूट्रोफिलों और लिम्फोसाइटों का उद्गम होता है वृक्कीय नलिका में, तिल्ली में, अस्थि मज्जा में, लसिका में। तो wbc में ही है तो wbc का निर्माण अस्थि मज्जा में होता है। तो ये नेक्स्ट है हम लोगों का, लिम्फोसाइट का निर्माण होता है, लिम्फोसाइट का निर्माण तो ये भी अस्थि मज्जा में ही होगा। नेक्स्ट है, न्यूट्रोफिल्स और लिम्फोसाइटों का उद्गम होता है, तो सब के सब कहाँ अस्थि मज्जा में ही होंगे, इनका निर्माण wbc है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का, पट्टिकाणु platelets का दूसरा नाम है ल्यूकोसाइट, रक्ताणु, पट्टिकाणु, थ्रोम्बोसाइट। तो वैज्ञानिक नाम क्या है? थ्रोम्बोसाइट। तो ये ऑप्शन डी करेक्ट है। निम्न वक्त रुधिर कोशिकाओं में से कौन सी एक रक्त स्कंदन के लिए अनिवार्य होती है? तो रक्त स्कंदन के लिए लाल रुधिर, प्लेटलेट, श्वेत रुधिर कणिका और ये है लसी लिम्फोसाइट। तो ये platelets हैं। तो ये नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग लेते हैं, रक्त में कुछ निश्चित कोशिकाओं की उपस्थिति के कारण रक्त का थक्का बनता है जो कहलाती है लसिका कोशिकाएं, लिम्फोसाइट, लाल रक्त कोशिकाएं और ये हो गया बिंबाणु platelets. तो इसका आंसर हो गया platelets. नेक्स्ट है हम लोगों का, आ, शरीर में platelets के उत्पन्न का नियंत्रण करता है इराइथ्रोप्रोटीन, थ्रोम्बोपोइटिन, प्लाज्मिन, हिपेरिन। तो इसका आंसर जो होगा थ्रोम्बोपाइटिन, पोइटिन। नेक्स्ट है हम लोगों का, प्रोथ्रोम्बिन जो रक्त का थक्का जमाने के लिए जिम्मा जिम्मेदार है के द्वारा स्रावित किया जाता है। छोटी आंत में रक्त प्लेट, बड़ी आंत में और ये हृदय, तो ये होगा रक्त platelets, क्योंकि बाकी चीज़ें तो है नहीं इसमें, ये सब है नहीं। नेक्स्ट है हम लोगों का क्वेश्चन, रक्त का थक्का बनने में फाइब्रिनोजोन का फाइब्रिन में के परिवर्तन में भाग लेने वाला एंजाइम है पेप्सिन, माल्टेज, थ्रोम्बिन और ये थ्रोम्बिन, प्रोथ्रोम्बिन नहीं थ्रोम्बिन होता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा एंजाइम रक्त का थक्का बनाने के लिए आवश्यक है? एमाइलेज, थ्रोम्बिन, पेप्सिन, रेनिन। तो ये थ्रोम्बिन है। नेक्स्ट है हम लोगों का क्वेश्चन, रुधिर स्कंदन रक्त का जमाव निम्नलिखित में से किस प्रोटीन के द्वारा होता है? फाइब्रिन, फाइबी, फाइब्रिनोजन, एल्ब्यूमिन, ग्लोबिन, तो फाइब्रिनोजन ये है, इसके द्वारा होता है थक्का बनना। निम्नलिखित में से कौन मानव में रक्त का थक्का बनाने के लिए अनिवार्य है? Vitamin C, vitamin D, vitamin E, vitamin K. तो विटामिन के। एक बात यह भी ध्यान देना है कि रक्त में कौन सा विटामिन पाया जाता है। एक बार ऐसा क्वेश्चन यूपीपीसीएस में आया था कि रक्त में कौन सा विटामिन पाया जाता है, तो रक्त में विटामिन के पाया जाता है। इसके अतिरिक्त बी भी पाया जाता है, जिसे बी ट्वेल्व बोले थे, बी सिक्स है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का, थक्का बनने की प्रक्रिया के कारण घाव से रक्त स्राव बंद होना क्या कहलाता है? तो स्कंदन कहते हैं, क्लोटिंग। नेक्स्ट है हम लोगों का क्वेश्चन, रक्त के थक्के बनने की प्रक्रिया को कहा जाता है थ्रोम्बो हेमोफीलिया कोगुलेशन, कोगुलेशन कहलाता है, हीमोफीलिया कोगुलेशन। नेक्स्ट है क्वेश्चन हम लोगों का, विटामिन के के विशिष्ट भूमिका किसके संश्लेषण में? एल्बुमिन, प्रतिरक्षी ग्लोबुलिन, प्रोथ्रोम्बिन। तो ये निर्माण करता है डी प्रोथ्रोम्बिन। नेक्स्ट है, रक्त जमने में किस तत्व की मुख्य भूमिका होती है? तो रक्त जमाने में कैल्शियम की मुख्य भूमिका होती है। नेक्स्ट, हिपेरिन जो परिसंचरण तंत्र में रक्त के थक्के के जमाव को रोकता है का निर्माण किसके द्वारा होता है? लिम्फोसाइट, न्यूट्रोफिल, बोसोफिल, इओसिनोफिल। तो ये न्यूट्रोफिल्स द्वारा इसका निर्माण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके मौजूदगी के कारण शरीर के भीतर रक्त जमता नहीं है? तो हिपेरिन है, हिपेरिन के कारण जो होता है रक्त जो होता है जमता नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का, रक्त में प्रतिस्कंदन पदार्थ कौन सा? प्रतिस्कंदन जिसके कारण स्कंदन नहीं होता है तो हिपेरिन, हिपेरिन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिपेरिन जो परिसंचरण तंत्र में रक्त के थक्के के जमाव को रोकता है का निर्माण किसके द्वारा होता है? तो हिपे, हिपेरिन आ, ये अभी हम लोगों ने देखा आ, कौन है, बेसोफिल। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसकी कमी के कारण रक्त का थक्का नहीं जमता है? तो किसकी कमी के कारण, तो ये जो होगा विटामिन के, विटामिन के की कमी के कारण रक्त का थक्का नहीं जमता है। रक्त स्राव को रोकने के लिए आमतौर पर किस एल्युमिनियम लवण का प्रयोग किया जाता है? Aluminium nitrate, aluminium sulphate, aluminium chloride, potassium. तो ये यूज किया जाता है। नेक्स्ट है, वह रेडियो समस्थानिक जिसे परिवहन तंत्र में खून के थक्के का पता लगाने हेतु प्रयोग में लाया जाता हुआ है आर्सेनिक 74, कोबाल्ट 60, आई, आयोडीन 131, सोडियम 24। तो ये इसका जवाब होगा। थैंक यू, आई होप ये सारे क्वेश्चन और टॉपिक आप लोगों के लिए उपयोगी साबित होगा। बहुत बहुत धन्यवाद।